दोस्तों B K Education में आपका स्वागत है। Good evening to all of you. चलिए तो क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग जो है पॉइंटिंग देख लेंगे, ठीक है। पॉइंटिंग जो, जो है हमारा ये जो चैप्टर चल रहा था उसी का एक पार्ट है जिसमें हम लोग प्लास्टरिंग देख चुके हैं। तो प्लास्टरिंग पिछली क्लासेस में हो चुका है, तो हम लोग जो है वहाँ पर देखे थे। आज हम लोग पॉइंटिंग देखेंगे, ठीक है। तो पॉइंटिंग के बारे में पूरा समझेंगे, इसका मेथड वगैरह क्या है, और इससे एक क्वेश्चन तो फिक्स ही आना आना है, क्योंकि प्लास्टरिंग से क्वेश्चन आ जाता है, देखते हैं कभी कभी, और पॉइंटिंग से भी क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। तो सभी लोग बहुत ध्यानपूर्वक देखेंगे। और एक बार जानकारी के लिए बता दें कि आज सोम की क्लास आज भी नहीं चलेगी, मैं बता चुका हूँ सोम की क्लास अब सत्रह तारीख से चलेगी। तो आज ये क्लास आप लोग देख लीजिए। और चौदह, पंद्रह, सोलह तीन दिन क्लासेस नहीं चलेंगी, बंद रहेंगी, क्योंकि मैं थोड़ा सा विलेज जा रहा हूँ, ठीक है। तो इसकी वजह से क्लासेस सब बंद रहेंगी। चलिए सत्रह को जब आऊँगा तो पुनः क्लासेस फिर स्टार्ट हो जाएंगी अपने अपने टाइम से। और सोम भी हम लोग कवर करेंगे फिर स्लोप एंड डिफ्लेक्शन, क्लियर। चलिए तो आगे देखते हैं हम लोग पॉइंटिंग। पॉइंटिंग को समझते हैं, पॉइंटिंग है क्या, ठीक है। आज फेस इसमें नहीं दिख रहा होगा, क्लियर, क्योंकि लाइव नहीं है। चलिए तो रिकॉर्डेड क्लासेस हैं ये। चलिए तो आगे देख लेते हैं हम लोग इसमें पॉइंटिंग जो हमारा होगा, पॉइंटिंग होता क्या है। तो देखिए यहाँ पॉइंटिंग का बेसिकली मतलब है कि ये टीप, टीप हिंदी में इसको बोलते हैं। तो इसका मतलब यहाँ पे है कि चिनाई में सबसे कमजोर भाग जो होता है इसके क्षैतिज व ऊर्ध्वाधर जोड़ होते हैं। तो जो ज्वाइंट होते हैं ना, जब ब्रिक को हम लोग इस तरह से ज्वाइंट करते हैं, ठीक है, दीवार वगैरह बनाते समय, तो इनके बीच में जो ये जोड़ बनते हैं ये सबसे ज़्यादा कमज़ोर होते हैं, क्लियर। जिनसे वर्षा का पानी दीवार के भीतर घुस जाता है, और पानी जब बारिश होती थी इसके भीतर क्या होता है, इसमें वर्षा का पानी घुस जाता है और दीवार में सीलन आने लगती है। दीवार में क्या होता है, सीलन वगैरह आने लगता है, ठीक है। जब पानी भाई जोड़ से पानी अंदर घुसेगा तो जाहिर सी बात है सीलन आएगा, नमी आएगा ही, ठीक है। चिनाई के जोड़ व धूप व वायु से भी प्रभावित होते हैं। इस कार्य को टीप करना या पॉइंटिंग कहते हैं। तो इसमें जो है, जो है धूप से भी प्रभावित हो सकते हैं, वायु से भी प्रभावित हो सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं कि इस, इस, इस जो है इसमें जो दीवार होती है ना, इसमें हम लोग कुछ ना कुछ अरेंजमेंट कर देते हैं, ठीक है, जिसको हम लोग इस टीप कहते हैं, ठीक है। और टीप में केवल जोड़ों का उपचार किया जाता है, जबकि प्लास्टर में पूरी दीवार पर लेप किया जाता है। तो जो हमारा टीप होता है उसमें क्या करते हैं हम लोग, जो ज्वाइंट होते हैं उसमें मसाला फिल कर देते हैं, मोर्टार, ठीक है। और मोर्टार फिल करके उसको कटिंग वगैरह थोड़ा सा सजावटी वर्क कर देंगे, जिससे काफ़ी अच्छा अट्रैक्टिव दिखेगा, सुंदर लगेगा, क्लियर है। चलिए देखते हैं इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, इसके करने के मेन पर्पज वगैरह क्या है, उद्देश्य क्या है पॉइंटिंग करने के। तो देखिए पहला जो पॉइंटिंग करने का उद्देश्य है वो है जोड़ों की सामर्थ्य बढ़ाना, ठीक है। क्या करता है, जोड़ों को सामर्थ्य बढ़ाता है, जो ज्वाइंट होते हैं उनकी जो है स्ट्रेंथ को बढ़ा देता है। नमी को दूर करना, तो मॉइस्चर जो होगा सीलन जो लगेगा उसको दूर करता है। दीवार की सुंदरता बढ़ाना, तो दीवार का सुंदरता बढ़ाता है, मतलब कि उसको अच्छा अट्रैक्टिव बना देता है, ठीक है। गारे की चिनाई को प्रबलन करना, तो जो गारा वगैरह की जो चिनाई होती है वो काफ़ी कमज़ोर देखी मानी जाती है अगर देखें तो, ठीक है। यदि आप इसमें खुरच कर इसको साफ करके और इसमें अगर आप सीमेंट का मोर्टार का आप इसमें पॉइंटिंग कर देते हैं, ठीक है, मसाला फिल करके, तो ये काफ़ी मजबूत हो जाती है। फलकों को आकर्षक बनाना, तो जो इनकी दीवारें हैं, दीवारों को क्या किया जाता है, आकर्षक बनाया जाता है। तो फलक जो होता है ना, फलक इसी को बोलते हैं, एक तरफ एक साइड की दीवार को एक फलक और दूसरी जो है दीवार को दूसरी तरफ की दीवार को दूसरा फलक। क्लियर। सफ़ेद पुताई से छुटकारा पाने के लिए, तो इसमें जो है अगर पेंटिंग वगैरह देखिए, अगर प्लास्टर करेंगे तो प्लास्टर करने के बाद आपको पेंटिंग वगैरह करनी पड़ती है, लेकिन अगर आप पॉइंटिंग करवा लेते हैं तो पॉइंटिंग से पेंटिंग वगैरह नहीं करनी पड़ती है, ठीक है। अधिक आयु, तो आयु भी इसकी अधिक होती है और न्यूनतम मसाला, मसाला भी इसमें कम लगता है, ठीक है। तो इसके कई पर्पज हो सकते हैं, या हो सकता है भाई किसी को इसमें से कोई पर्पज ज़्यादा पसंद आए तो अपने घरों में करवाता है। क्लियर। चलिए, तो बहुत जगह कॉलेजों वगैरह में भी होते हैं और आप लोग ज़्यादातर पुल पुलिया में देखे होंगे, जो पुल वगैरह बनते हैं ना ब्रिक के कलवर्ट वगैरह, वहाँ पे ऐसा देखने को मिलता है। पुलिया कलवर्ट मतलब जो छोटे छोटे पुलिया होते हैं उसको बोलते हैं, ठीक है। चलिए, टीप के लिए मसाला अगर देखें तो हम लोग टीप के लिए जो मसाला बनाएंगे वो मसाला किससे बनाएंगे, कौन से मसाले होंगे, इनके बारे में हम लोग समझते हैं, ठीक है। देखिए, तो सीमेंट की टीप और चूना की टीप दो तरह की हम लोग इसमें टीप देते हैं, ठीक है। सीमेंट की टीप, चूना की टीप। सीमेंट की टीप जब हम देंगे तो वहां पर हम लोग सीमेंट मोर्टार यूज करेंगे, और चूना की जब टीप देंगे तो वहां पर हम लोग लाइम मोर्टार मतलब चूना मोर्टार या चूना मसाला उपयोग में लेंगे। तो भैया सीमेंट मसाला कितना होना चाहिए आपका, एक या दो रेशियो का, ठीक है। एक संबंध है दो, यहाँ एक संबंध है तीन, तो यहाँ एक का मतलब है सीमेंट और यहाँ पे तीन का मतलब अगर देखें तो बालू, ठीक है। तो ये मैंने पहले भी बता चुका हूं मैं आपको कि कैसे आपको इसका रेशियो लेना है, ठीक है। अगर चूना की हम लोग टीप की बात करें, ठीक है, यदि चूना की टीप होगी तो हमारा एक संबंध है एक, मतलब शुद्ध चूना और सुर्खी या बालू, तो एक संबंध है एक का हम लोग इसमें चूना और सुर्खी बालू लेंगे। क्लियर। ये हमारे टीप करने के लिए है। पॉइंटिंग, ठीक है, ये क्या है, पॉइंटिंग करने के लिए। अगर अभी भी पॉइंटिंग जिसको ना समझ में आ रहा हो तो एकदम अपने अपने लैंग्वेज में आपको बता दें तो देखिए, जैसे ये ईंट की दीवार ऐसे जुड़ाई कर लेते हो, ठीक है, जुड़ाई कर लेते हो इस तरह से, और जुड़ाई करने के बाद फिर क्या होता है, इनके जो बीच में ये ज्वाइंट पड़ते हैं ना, ऊर्ध्वाधर और हॉरिजॉन्टल, इन दोनों इन सब ज्वाइंटों में क्या किया जाता है, अच्छे से इसको साफ करके और मसाला फिल कर दिया जाता है। मसाला फिल करके एकदम इसके ये जो हमारा ब्रिक होता है इसके बराबर करके और इसमें कटिंग काट दी जाती है, ठीक है। इसमें कटिंग कर देते हैं और ये काफ़ी देखने में अट्रैक्टिव लगता है, ठीक है। तो यही हमारा पॉइंटिंग कहलाता है, ठीक। चलिए अब हम लोग देखते हैं टीप करने की विधि। ये टीप हम लोग करने की विधि कौन कौन सी है इसको समझते हैं, किस तरह इसको हम लोग करेंगे, ठीक है। तो टीप का कार्य चिनाई के साथ साथ अथवा बाद में किया जाता है। तो एक या तो आप साथ साथ कर सकते हो, जब आप दीवार को जुड़ाई करते रहो उसी समय करते हुए ऊपर आओ, ठीक है। या चिनाई के साथ साथ बाद में भी कर सकते हो, आप बड़ा बाद में भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आप पूरी दीवार की जुड़ाई कर लो, दूसरे दिन कर दो। साथ साथ टीप मजबूत होती है अगर आप चिनाई के साथ साथ करते हो टीपिंग, ठीक है। तो टीप अगर साथ साथ करते हो, पॉइंटिंग साथ साथ करते हो जब आप जुड़ाई कर रहे हो, तो वो ज़्यादा मजबूत होता है आ, उसके रिस्पेक्ट में जो लोग आप, आप लोग जो है बाद में जो करते हो। परंतु सफाई की दृष्टि से बाद में का, का कार्य ठीक रहता है। अगर आपको अच्छी फिनिशिंग लाना है, ठीक है, अच्छे से कटिंग करना है, तो ज़्यादातर लोग बाद में ही करते हैं। वो इसलिए कि यहाँ पे जुड़ाई भी करनी रहती है और तुरंत वहाँ पे पॉइंटिंग भी करेंगे तो वो समय लॉस ज़्यादा होता है, ठीक है। इसकी वजह से यहाँ पर लोग नहीं करते हैं। अब इसके जो मेथड है, एक एक स्टेप्स को हम लोग देखेंगे कि कैसे किया जाता है। तो पहला स्टेप जो है इसमें अगर देखें मेथड में विधि है, तो विधि में जो पहला स्टेप हम लोग क्या करेंगे कि जोड़ों को खुरचना। क्या करेंगे, जोड़ों को खुरचना। तो हम लोग जो है लोहे का जो है एक हुक ले लेंगे, उसके द्वारा जो ज्वाइंट होंगे इन ज्वाइंटों को क्या करेंगे, खुरच कर इसमें से मोटार वगैरह जो फंसे होंगे उसको निकाल लेंगे, ठीक है। तो चिनाई के साथ किसी नुकीले औजार हुक से चिनाई के जोड़ों को दो सेंटीमीटर गहराई तक खुरच दिया जाता है। तो भैया एक बार फिर से बता दें आप लोग को, ध्यान से देख देखिए, क्वेश्चन पूछने के चक्कर में रही सभी क्वेश्चनों के जवाब मिल जाएंगे, ठीक है। बट आप लोग ध्यान से सुनते रहिए हमारी वॉइस को, तो आपको क्लियर होता रहेगा। क्लियर? अगर आप लोग वॉइस को ध्यान से नहीं सुनेंगे ना तो कुछ ना कुछ छूट जाएगा, फिर वीडियो को आप बार बार चला के देखोगे तो नहीं समझ में आएगा। क्लियर? तो इसलिए वॉइस को ध्यान से सुने, चैट वगैरह के चक्कर में ना पड़े रहें, ठीक है। बहुत ईजी है ये एकदम, आप लोग देखते भी होंगे ऐसा आपके यहाँ किया जाता है, ठीक है। तो इसमें देखते हैं हमारा जो है हुक में चिनाई के जोड़ों को दो सेंटीमीटर गहराई तक खुरच लिया जाता है। तो ये जो ज्वाइंट होते हैं इनको हम लोग दो सेंटीमीटर गहराई तक खुरच कर साफ कर लेते हैं। उसके बाद इससे टीप का मसाला दीवार को अच्छी तरह से पकड़ लेता है। तो ये जब आप लोग इसको खुरच के निकाल देंगे इसमें से दो सेंटीमीटर गहराई तक, तो इसमें हम लोग जब मसाला को फिल करेंगे, ठीक है, तब ये क्या करेगा, अच्छी तरह से ताकि पकड़ बना ले, ठीक है। अगर इसमें देखिए, अगर हम लोग सपाट रहेगा, एकदम प्लेन रहेगा, तो अगर हम लोग मोटार उस पर डालेंगे ना तो वो सही से पकड़ेगा नहीं, ठीक है, वो क्या करेगा, निकल जाएगा। तो इसकी वजह से हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग कोशिश करते हैं खुरच कर निकाल दें, ताकि इसमें जो है मसाला हमारा मोटार जो है वो अच्छे से चिपक जाए, ठीक है। आगे देखते हैं हम लोग इसी में।
आगे देखते हैं तो हमारा दूसरा जो स्टेप्स है ना, दूसरा स्टेप है कि जोड़ की सफाई, ठीक है, जोड़ की सफाई। तो जो जोड़ आप लोग खुरचे हो उसको आप अच्छी तरह से साफ कर लें और साफ करने के बाद पानी छिड़क कर उसको तर कर लिया जाता है। तो हम बताए हैं कि प्लास्टर करने के पहले भी हम लोग दीवार को तर कर लेते हैं और बाद में भी जब प्लास्टर हो जाता है उसके बाद भी तर करते हैं। क्लियर है? तो मसाला भरना, तो ये हमारे क्या जोड़ों को हम लोग सफाई कर लिए और उसमें तर कर लिए। फिर हम लोग तीसरे स्टेप में क्या करते हैं कि मसाला को फिल करते हैं। मसाला जो होता है, मोर्टार जो होता है, वो जो हम लोग पेस्ट बनाए रहते हैं उसमें हम लोग भरते हैं। तो उचित अनुपात का मसाला तैयार करके, उचित अनुपात मतलब क्या है कि यहाँ पर एक चार और जो वहाँ पर बात मैंने बताई है आपको एक पाँच या एक तीन, जितने जो भी रेशियो के मसाला होंगे यहाँ पर यूज करेंगे। क्लियर? तो मसाला यहाँ पे हमने आपको बताया है, शायद पॉइंटिंग के लिए बताया है, एक दो एक तीन बताया है ना, एक दो एक तीन बताया है शायद, ठीक है। तो एक दो या फिर एक तीन के लिए आप लोग ये मोर्टार यहाँ के लिए यूज कर सकते हो, ठीक है। तो मसाला तैयार करके छोटी करनी से, करनी सभी लोग जानते होंगे, छोटी करनी से जोड़ों में भर कर दबा दिया जाता है। तो जो ज्वाइंट होंगे ना उसमें हम लोग मसाला को फिल करेंगे और उसके बाद उस करनी से दबा देंगे, ठीक है। और देखिए वो जब हम लोग मसाला जब भी फिल करते हैं ना, वो हमारे जो ब्रिक का सरफेस होता है उसके जस्ट बराबर होगा, ठीक है, एकदम उसके बराबर ही रहता है। अतिरिक्त मसाला हटाना, तो जब हम लोग को देखिए उसमें कुछ कटिंग वगैरह करनी पड़ती है तो उसके लिए हम लोग जो है खुरच कर निकाल देते हैं। तो टीप करते समय जो मसाला बाहर दीवार पर पड़ जाए उसे हम करनी से खुरच कर साफ कर लेना चाहिए, तो उसको हम लोग साफ कर लेते हैं, ठीक है, बराबर करने के बाद। तराई करना, तो टीप के सेट हो जाने पर तीन दिन तक दीवार पर पानी छिड़कते रहना चाहिए, इससे टीप की सामर्थ्य बढ़ जाती है। तो देखिए सामर्थ्य जो हमारी बढ़ने की बात यहाँ पर हो रही है, इसका मतलब नहीं है कि जितना सामर्थ्य हम लोग मोर्टार में ले सकते हैं उतना उससे ज़्यादा ले लेंगे अगर हम लोग क्योरिंग करेंगे, ऐसा नहीं है। वो क्या होता है हाइड्रेशन में जब आप तराई करते हो, मैंने कल भी बताया था आप लोग को कि उसमें जो है उष्मा जो निकलती है, उष्मा को हम लोग मतलब इतना ज़्यादा हाइड्रेशन होता है कि वो हीट होने लगता है, तो इसकी वजह से कहीं उसका स्ट्रेंथ ना अफेक्ट पड़ जाए तो वहाँ पे हम लोग क्योरिंग करते हैं, तराई, इसीलिए तराई करते हैं, ठीक है। तो वो क्या होगा, अच्छे से स्ट्रेंथ ले पाएगा। जोड़ घिसाई की अगर जोड़ सिधाई की अगर यहाँ पे बात करें तो टीप करते समय ध्यान रखना चाहिए कि क्षैतिज जोड़ सीधी रेखा में व ऊर्ध्वाधर जोड़ एक सीधाई में आए। जैसे आपने यहाँ पर इस तरह से आपने देखा ऐसे कर रहे हैं अगर, ठीक है, और उसके बाद इधर जो है हमारा इस तरह से ब्रेकिंग एक चल रहा है, फिर इधर सेम इस तरह से। तो ये इस बात का ध्यान रहे आप लोग को कि देखिए ये जो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल जॉइंट जा रहा है ये सीधी रेखा में जाना चाहिए, ऐसा तो नहीं कहीं ऐसे ऐसे तिरछा जा रहा है। और ये वाला जो है ना इसके जस्ट नीचे इधर वाले को रहना चाहिए, जस्ट ये वर्टिकल वाला। तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है, एक सीध में रहना चाहिए। रूबल चिनाई में यह जोड़ टेढ़े मेढ़े हो सकते हैं। तो जो हमारी रूबल मैसनरी होगी, रूबल मतलब स्टोन मैसनरी जिसको बोलते हैं आप लोग, ठीक है, उसका एक पार्ट है ये मशीनरी का, ठीक है, स्टोन मशीनरी का। तो अगर वहाँ पे इस तरह की चिनाई होती है तो वहाँ पे ये जो हमारे ज्वाइंट हैं ये टेढ़े मेढ़े हो सकते हैं, क्योंकि पत्थर का जो है ना, जो पत्थर होते हैं उनका आकार एकदम निश्चित नहीं होता है, समझ रहे हो, उनका शेप कुछ न कुछ चेंज रहता है, इसकी वजह से ये जो ज्वाइंट पड़ेंगे वो बराबर सीधे नहीं रहते हैं, समझ में आया। और एक चीज यहाँ पर और बताना चाहूंगा कि जो हम आ, मसाला जब फिल करते हैं ना, तो उसमें हम लोग या तो सपाट छोड़ दें या तो कई तरह के उसमें कटिंग किए जाते हैं। वो कटिंग हम हम भी बताएंगे कैसे जो है करेंगे, ठीक है। तो जो कटिंग उसमें करते हैं ना, तो उसमें एक हमारा औजार आता है, ठीक है, वो लोहे का नुकीला जो है कुछ इस टाइप का औजार रहेगा, ठीक है, इस टाइप का औजार रहता है नुकीला, ठीक है। और इसकी मदद से हम लोग यहाँ पकड़कर और इसमें जो है खुरच देते हैं इस तरह से ज्वाइंट में। तो जैसा हम लोग को वहां पर जोड़ बनाना रहेगा, जो जो टिप सॉरी पॉइंटिंग करते हैं जोड़ पर, जैसा वहां डिजाइन देना रहेगा, इससे खुरच कर हम लोग और मोटार को निकाल देंगे। क्लियर। तो ये प्रक्रिया हम लोग तुरंत मसाला फिल करने के बाद ही करते हैं, बहुत टाइम नहीं लगता है, ठीक है। यहाँ पे मैंने नहीं लिखा हुआ है, बट हम जब टाइप्स देखेंगे, ठीक है, तो ये जो टाइप्स ऑफ पॉइंटिंग हम लोग यहाँ पर देखेंगे तो इसमें ये है, ठीक। चलिए तो इसके बारे में बात कर लेते हैं कि टीप की किस्में, मतलब टाइप्स ऑफ पॉइंटिंग। क्लियर है। टाइप्स ऑफ पॉइंटिंग यहाँ पर समझते हैं क्या होता है। देखिए हमारा जो है टाइप्स ऑफ पॉइंटिंग जो है ना, ये तरीका है किस तरह से हम लोग जो है पॉइंटिंग करते हैं, ठीक है। तो इसमें करीब कुल नौ तरीके दे रखे हैं। पहला सपाट है, दूसरा झिर्रीदार है, तीसरा चौकीदार है, ओ सॉरी चाबीदार है, उसके बाद चौथा चौकोर है, पांचवा पंखी है, छठवां मेसन है, सतवां गोटेदार है, आठवां बास्टर, नौवां उभरी टीप। तो ये हमारे नौ प्रकार के टोटल हैं। तो इन टोटल नौ प्रकार को बहुत ध्यान से आप लोग देखिएगा, कैसे यहीं पर समझ लेंगे ताकि इनके थ्योरी को समझने की जरूरत ना पड़े, ठीक है। तो ये फिगर सभी लोग को दिख रहा होगा फुल स्क्रीन में, ठीक है। तो फुल स्क्रीन कर ले, ये फिगर आप लोग को दिख रहा होगा, क्लियर है। चले तो अगर हम यहाँ पे बात करते हैं, ठीक है, अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, ध्यान से देखेंगे अभी, ठीक है, अभी यहाँ पे ध्यान देखें, चाहे तो स्क्रीन शॉट भी ले सकते हैं आप लोग, ठीक है, स्क्रीन शॉट भी ले सकते हैं, क्लियर। तो यहाँ पर अगर हम देखें, ध्यान से देखिए, तो यहाँ पर देखिए हमारा एक है जो है सपाट, ठीक, सपाट मतलब फ्लश, स्पाट मतलब स्लब फ्लश, ठीक है। तो ये जो आपको रेड वाला दिख रहा है ना, ये जो रेड वाला दिख रहा है, ये वाला, ठीक है, ये हमारा ब्रिक है। ये क्या है, ये आपका ब्रिक है, ठीक है, ये क्या है, ब्रिक है। ध्यान से देखें, ये जो रेड वाला पार्ट है ये है क्या है आपका, ये ब्रिक है। और उसके बाद यदि हम यहाँ पर ये ग्रीन वाले पार्ट को करें, ठीक है। तो एक मिनट, ग्रीन नहीं, यहाँ पे अगर आप ये ब्लैक वाले पार्ट को देखें, ध्यान से ब्लैक वाले पार्ट को देखें, ये वाला, तो ये क्या है हमारा, ये दो ब्रिक है, ये एक ब्रिक है, ये दूसरा ब्रिक है, उसके ऊपर रखा गया है और ये सेक्शन व्यू कटा हुआ है, ठीक है। ये दीवार का बाहरी हिस्सा है, ये क्या दीवार का बाहरी हिस्सा है, और ये एक ब्रिक है उसके जस्ट नीचे दूसरा ब्रिक है, इनके बीच में ये मोर्टार फिल है, ठीक है। ये ज्वाइंट है, ये ज्वाइंट है, ध्यान से सुने, यहाँ अगर ये समझ में आ गया तो ये पूरा आपको जो नौ प्रकार के हैं, नौ प्रकार समझ में आ जाएंगे, ठीक है। तो ये हमारा जो ज्वाइंट है ये मोर्टार फिल है। अब हम लोग जब खुरचते हैं ना, खुरच कर इतना साफ कर लेते हैं, जो ये ग्रीन वाला दिख रहा है आपको, ये हम लोग साफ करके निकाल लिए थे खुरच कर, ठीक है, लोहे के हुक से। उसके बाद हम लोग क्या किए हैं, मोर्टार को फिर जो है फिल किए यहाँ पर। तो ध्यान से देखें हम लोग क्या किए, फिर मोर्टार को यहाँ पर करने के माध्यम से इधर फिल किए, इधर ऐसे, ठीक है। तो यहाँ पर ग्रीन वाले को हम लोग आप देखिए, इसमें हम लोग मोर्टार को फिल किए। उसके बाद फिर करनी की सहायता से, करनी की सहायता से हम लोग क्या करेंगे, इसको जो है इस तरह से रिमूव कर देंगे, ठीक है। ये देखो पूरा रिमूव हो गया, पर पूरा रिमूव नहीं करना है, ठीक है, पूरा रिमूव नहीं करना है, कुछ इस टाइप्स का हो जाए, देखो ध्यान से, ठीक है, इस टाइप्स का हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से इसमें हम लोग पॉइंटिंग कर देंगे, क्लियर। इसी तरह से ये सेक्शन जो दिखाए हैं, इसी तरह से पूरी लंबाई में होता है, क्लियर है। ये जो हमारा सामने से दृश्य दिख रहा है, केवल इस तरह से, ताकि देखिए सपाट अच्छा लगे देखने में, क्लियर है। ये क्रॉस सेक्शन व्यू है। तो इसी प्रकार से सभी में है, बस सभी में क्या अंतर है, ठीक है। तो एक बार फिर से देख लें कि ये वाला जो रेड वाला दिख रहा है दोनों तरफ, ये हमारा ब्रिक है, ब्रिक है जिससे हम लोग चिनाई किए हुए हैं। उनके बीच में ये ब्लैक वाला जो दिख रहा है, ये हमारा जोड़ है, मोर्टार लगा हुआ है, ठीक है। और ये बाहर दीवार का ये वाला हिस्सा बाहरी जो ये हम देख रहे हैं आप लोग, ठीक है, ये बाहरी हिस्से को हम लोग क्या कर रहे हैं, ठीक है, इस बाहरी हिस्से को हम लोग यहाँ से देख रहे हैं, तो आपको यहाँ पे ये जो है ज्वाइंट दिखेगा, ठीक है, और इस ज्वाइंट पे ही हम लोग मसाला यहाँ पर फिल किए हैं, ठीक है, ये पॉइंटिंग कर दिए, क्लियर है। तो इसी तरह लंबाई में करते हैं। तो ये है हमारा फ्लश या स्पॉट जिसको आप लोग बोलते हो, ठीक है। इसी प्रकार से सेम सब कुछ सेम इसी प्रकार से सभी नौों में रहेगा, बस अंतर क्या है कि इसके सामने वाली ये डिजाइन जो है ये चेंज रहेगी। ये आप लोग देख रहे हो, इसमें क्या करते हैं हम लोग यू ग्रुप में करते हैं। तो सबसे पहले इसमें भी हम लोग मसाला फिल करते हैं, और इसमें जो है जो मैंने यहाँ पे इस तरह का बताया है औजार, ठीक है, इस औजार को लेकर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर खुरचते हुए आगे बढ़ जाएंगे। इस तरह से यू, यू ग्रुप बन जाएगा झिर्रीदार, ठीक है, इसमें कटिंग ऐसे हो जाती है, जो हरा वाला देख रहे हैं। इसी तरह से वी ग्रुप है, वी ग्रुप में भी कटिंग हो जाती है। की, की, कीड अगर देखें चाबीदार, तो क्या है चाबीदार का मतलब यहाँ पे ये है कि ये जो है जो ताले में जो है देखेंगे आप लोग होल रहता है, कुछ उसी टाइप से ये बन जाता है, ठीक है, तो इसलिए इसको चाबीदार कहते हैं। और उसके बाद अगर हम देखें यहाँ पर चौकोर झिर्री, तो ये क्या है हमारा कुछ अंदर तक बस फिल करते हैं, यहाँ पर देखिए ग्रीन फिल है, बाहर की तरफ छोड़ देते हैं।
क्लियर। पहले सब में फुल ही भरते हैं, बट जो हमारा औजार होता है उसके माध्यम से बाहर निकाल देते हैं, ठीक है। और ये हमारा जो है, अगर ये वाला देखें तो वेदर्ड या स्ट्रंग पंख टाइप का, तो इस तरह के जोड़ आपको देखने को मिलता है, तो ऐसे भी कर देते हैं। ये ज़्यादा बेनिफिट होता है बारिश वगैरह के लिए, जैसे बारिश में पानी पड़ता है, ये पानी नीचे गिर जाता है इस तरह से, ठीक है। तो ये सबसे ज़्यादा फायदेमंद बारिश के लिए होता है। और इसमें स्टोन में भी तमाम तरह के स्टोनों में भी यूज होते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है ईंट में ही यूज हो। अभी हम आगे इसमें बता देंगे कौन क्या किस में यूज होता है। क्लियर। अभी देखिए हमारा पत्थर की चिनाई हुई टीप, जहां पे पत्थर की चिनाई होगा, मान लो ये दोनों सैंड, ओ सॉरी स्टोन है, ये स्टोन है, उस स्टोन में इस तरह के फिल करके बाहर की तरफ निकाल दिए जाते हैं। ये सुंदरता बढ़ाने के लिए होता है, स्पेशली अगर देखें जो बाहर निकालते हैं, ठीक है। विशेष इनका कोई यूज नहीं, बट सुंदरता को अच्छा देखने में सुंदर अच्छा लगता है, ठीक है, मनमोहक रहता है। क्लियर। गोटेदार अगर देखें बेडेड, तो इसमें भी इस तरह से नुकीले जो है आगे निकाल देंगे। बेस्टर्ड में भी इस तरह से आगे नुकीले निकाल देंगे और टक में भी उभरी हुई ऐसे आगे निकाल देंगे। तो ये हमारे जो है नौ है, ये टोटल इसमें दस दिख रहा होगा। वो रीजन कि हमारे जो झिर्रीदार है ना वो दो तरह के हैं, ठीक है। टोटल तो नौ है ही है, बट झिर्रीदार वाला दो हो जाता है। ये देखिए झिर्रीदार वाला यहाँ पे दो हो गया है, तो इसकी वजह से ये दस आपको फिगर दिख रहे होंगे। क्लियर। चलिए तो आगे हम लोग अगर बात करते हैं, ठीक, आगे अगर बात करते हैं इनके बारे में, तो इनके बारे में भी देख लेते हैं, ठीक है। तो इनके बारे में जल्दी से हम लोग देख लेते हैं, तब जाकर हमारा ये पॉइंटिंग खत्म हो जाएगा। क्लियर। तो इसमें कुछ खास नहीं था, जब आपसे पूछा जाता है तो टाइप्स पूछेगा, ठीक है, मेथड पूछ सकता है, और पॉइंटिंग क्या होता है, उद्देश्य क्या होता है, बस यही क्वेश्चन पूछ सकता है, इससे और कोई क्वेश्चन बन ही नहीं सकता। क्लियर। क्योंकि ये आपको बस जानकारी के लिए दिया गया है, ठीक है, आपको वहां के जाकर प्रैक्टिकल तो करना नहीं है, ठीक, तो इतना जानकारी नहीं रखना है। क्लियर। चलिए तो हम लोग देखें फ्लश या सपाट देखें, ठीक है, फ्लश या सपाट देखें तो फ्लश सपाट वाला फिगर दिमाग में बैठ रहा होगा आप लोग के, ठीक है। तो यह एक सरल प्रकार की टीप है और अधिकतर ईंट चिनाई की दीवारों तथा फर्शों पर अपनाई जाती है। तो ये क्या होता है, अधिकतर जो है ईंट चिनाई की दीवारों पर, फर्श पर अपनाया जाता है। जोड़ों में मसाला भरकर करनी से सपाट कर दिया जाता है। तो जो ज्वाइंट होते हैं उसमें मसाला भर के हम लोग करनी से क्या करते हैं, बराबर कर देते हैं, ठीक है। यू अगर देखें, यू झिर्रीदार यू ग्रुप, तो जोड़ों में मसाला भरकर ज्वाइंटर मतलब ज्वाइंटर ज्वाइंटर से अर्धगोलाकार झिर्री बना दी जाती है। तो ये ज्वाइंटर होता है जो ये नुकीला सा ऐसा बना रहता है ना, ये कील टाइप का, इस तरह से जो रहेगा उसको हम लोग ज्वाइंटर बोलते हैं, ठीक है। तो हम लोग जब जोड़ जोड़ में मसाला भरेंगे तो इस ज्वाइंटर की हेल्प से अर्धगोलाकार झिर्री बना दी जाती है, ठीक है। कुछ अलग अलग तरह के भी ये आ सकते हैं शेप में जो हम बता रहे हैं ज्वाइंटर, ठीक है। तीसरा वाला जो अगर देखें वी झिर्रीदार या वी ग्रुप, ठीक है, तो जोड़ों में मसाला भरकर ज्वाइंटर से वी आकार की झिर्री बना दी जाती है। तो हम लोग वी आकार का क्या करते हैं, झिर्री बना देते हैं। यह पत्थर की उत्तम चिनाई में अपनाई जाती है। ये पत्थर वाले में ज़्यादा वी ग्रुप वाला यूज होता है और यू ग्रुप वाला भी यूज होता है पत्थर में भी और इस ब्रिक में भी, ठीक है। तो चौथा अगर देखें चाबीदार टिप की, तो कीड वाला, इसमें पूरे जोड़ की मोटाई में अर्ध गोलाकार झिर्री ज्वाइंटर से बना दी जाती है। तो सबसे पहले मसाला फिट करते हैं, उसके बाद फिर ज्वाइंटर से कटिंग कर देते हैं। क्लियर। यह ईंट चिनाई में अधिक प्रयोग की जाती है। तो ये क्या होता है, ईंट चिनाई जब हम लोग करते हैं वहां पर ये जो है चाबीदार वाला ज्यादा यूज होता है, ठीक है। चौकोर झिर्री अगर टीप की बात करें रैक्ड, तो इसमें चौकोर झिर्री में पूरे जोड़ में मसाला बना दी, जोड़ में आ, पूरे जोड़ में बना दी जाती है। आपका जो पॉइंटिंग होता है, जब ईंट या पत्थर के किनारे सपाट हो तो यह टीप देखने में सुंदर लगती है। और ये बता भी दिए हैं, इसके अंदर कुछ इस प्रकार से कटिंग रहता है, ठीक है, गैप हो जाता है। क्लियर। अब हम बात करें छठवें नंबर पर पंखी टीप की, तो वेदर्ड आर स्ट्रक जिसको बोलते हो आप लोग, ठीक है। तो इंग्लिश हिंदी नाम याद करना, ज्यादातर इंग्लिश नाम याद करना। क्लियर। तो इस टीप में तिरछी होने के कारण वर्षा का पानी जोर से तत्काल बाहर आ जाता है। तो ये मैंने बताया था आप लोग, कुछ इस तरह से होता है, ठीक है, कुछ इस तरह से आप लोग को देखने को मिलता है, ठीक है। तो यह देखने में सुंदर लगती है, यह पत्थर की चिनाई में अधिक प्रयोग की जाती है। क्लियर है। चलिए सतवां नंबर अगर देखें हम लोग मैसन वी, तो यह पत्थर की चिनाई के जोड़ों में लगाई जाती है। तो जो हमारा स्टोन जो मैसनरी होगा वहां पे ज्यादातर इस तरह के जोड़ मैसन वी वाला लगाए जाते हैं, जो वी आप लोग उसमें दिख रहा था वी शेप में, ठीक है। गोटेदार ये बाहर की तरफ निकला होता है ना वी शेप में इस तरह से, ठीक है, वो वाला भी ना समझ लेना, इस तरह से ये बाहर की तरफ निकल के हाफ वी टाइप को बनता है। गोटेदार टिप बेडेड अगर देखें तो इस टिप के जोड़ में मसाले की पतली अर्धगोलाकार पट्टी या बाहर निकलती है, जो देखने में सुंदर लगती है। तो ये क्या होता है, काफी अट्रैक्टिव लगता है देखने में, क्लियर, और काफी सुंदर दिखाई देता है। नौवें अगर बात करें यहाँ पर बस्टर्ड की, ठीक है, तो नौवें में अगर बस्टर्ड की बात करें तो ये है इस टिप में जो है छह एम एम चौड़ी पट्टी दीवार से तीन एम एम बाहर निकली रहती है। तो क्या होता है कि छह एम एम चौड़ी पट्टी जो है दीवार से तीन एम एम बाहर निकला रहता है और तीन एम एम अंदर रहता है, ठीक है। और उभरी टीप की बात करें, टक जिसको बोलते हैं आप लोग, तो इस टीप में पहले जोड़ या मसाला भरकर दीवार की फलक को समतल कर लेते हैं। तो सबसे पहले मसाला भरेंगे और दीवार के जो है उसके फलक होंगे उसको अच्छे से बराबर कर लेंगे, समतल कर लेंगे, क्लियर। और उसके बाद फिर इस जोड़ के मध्य में तीन तीन एम एम से चार, तीन तीन into four, three by four मतलब, ठीक है, तीन M M into four M M की आयताकार झिर्री काट की दी जाती है, ठीक है। तीन एम एम लंबाई, चार एम एम चौड़ाई का इसमें झिर्री काटा जाएगा। इस झिर्री में पुटिन भर देते हैं जो तीन एम एम बाहर उभरी रहती है। तो पहले तो टोटल हम लोग मसाला फिल कर लेंगे इसमें, फिर हम इसमें हम लोग उभरी वाले में ध्यान दें, टोटल हम लोग मसाला फिल करेंगे, फिर उसको ज्वाइंटर से कट करके निकाल लेंगे, फिर उसमें हम लोग क्या करते हैं, उसमें हम लोग जो है भर देते हैं आपका ये कटिंग करके भरते क्या हैं आप लोग, इसमें पुट्टी भर देते हैं और पुट्टी भर के तीन एमएम बाहरी उभरी तरफ निकाल देते हैं। तो ये था हमारा पूरा प्रोसेस, ठीक है, ये पूरा प्रोसेस है। तो आप लोग जरूर इसको ध्यान से देख लीजिएगा। अगर वीडियो नहीं समझ में आया है तो एक बार दोबारा रिवाइज करके अभी बंद हो जाएगा तो फिर तब देखिएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आप इसको देख सकते हैं और बहुत खास इससे क्वेश्चन नहीं पूछेगा, जब पूछेगा तो इसमें से क्या या तो पूछ लेगा या तो प्लास्टर में से पूछ लेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से हम लोग इसको देखे हैं और फिगर को ध्यान से सभी लोग फिगर जरूर बनाइएगा एग्जाम में, जिससे नंबर आपका अच्छा प्राप्त हो सके, ठीक है। चलिए तो फिर क्लास को अब एंड करेंगे। एक बार फिर से बता दें कि सोम की क्लास नहीं चलेगी, ठीक है। सोम की क्लास सत्रह तारीख चलेगी और चौदह पंद्रह सोलह तीन दिन क्लास बंद रहेगा, ठीक है। चौदह पंद्रह सोलह क्लास तीन दिन बंद रहेगा। और जिसको नोट्स चाहिए भैया तो वो लोग चौरानवे पंद्रह उनतालीस छियालीस छियानवे पर व्हाट्सअप कर सकते हैं, ठीक है। और वेट करेंगे व्हाट्सअप करके, और मैं बता दूंगा इस पर पेमेंट कैसे करना है। पैसा लगेगा थोड़ा बहुत, ज़्यादा नहीं, वन नाइन्टी नाइन सभी नोट्स के लिए और फोर्टी नाइन केवल एक नोट्स के लिए, ठीक है। उसके बाद आप चार्ज पे करके नोट्स हमसे ले सकते हैं। क्लियर? चलिए तो क्लास को एंड करते हैं। ओके, बाय बाय सभी लोग को।